भारत वर्षक के पूर्वर राष्ट्रपती डॉक्टर प्रणव मुकर जी इनका अपने पार्थियू पर को छोड़ कर जाना उनके संपरकम में आये हम सभी संग के स्वयंशयों को के लिए एक बहुत बड़ी कमी का सामना करने की घड़ी है जब वो राष्ट्रपती थे तब दो बार और उसके बाद भी तीन-चार बार मैं उनको मिला हूँ पहली भेट में ही उनके आत्मिय और उदार स्वाभावी क्वेवहार ने मुझे ये भूला दिया कि मैं भारत के राष्ट्रपती से बात कर रहा हूँ मुझे ऐसा लगा कि मैं अपने घर के किसी बुजूर के से बात कर रहा हूँ और ये उनका व्यवार सदा सरवदा सरवत्र जितना मैंने देखा सब के साथ देखा यहां वो संगह के वर्ग में वर्गव को देखने के लिए आये थे और भी दस बारा आती थी थे उनके साथ उनके परिचय का कारिक्रम था तो सब आकर बैठ गये प्रणोधा भी आकर वहां बैठ गये और कारिक्रम का संचालन करने वाले खड़े होकर अब शुरू होने ही वाले थे प्रस्तावना करने के लिए उतने में डॉक्टर प्रणोध मुकर जी खड़े हो गये और उनका देखो हम यहां पर परिचय के लिए एकत्रित आये हैं मैं मेरे से प्रारंब करता हूँ खड़ा होकर उन्होंने अपना परिचय सबको दिया थोड़ा सा परिचय दिया मैं प्रणो मुकर जी भारत का राष्टरपती रहा हूँ ऐसा करके ओबैट गये ये इतनी अनपेक्षित बात थी सब लोग अवाक रहे गए और सब लोग मन ही मन उनके इस सादगी की और मिलन सारिता के कायल हो गए इतना सब के साथ सामान ने होकर गुलने मिलने वाले वो थे लेकिन वो बहुत बड़े अनुभवी परिपक्व ऐसे चिंतक भी थे उनके पास जानकारी भी थी दीरग जीवन में अनुभव के कारण उस जानकारी को पचा कर सद दिशा में उसका उप्योग करने वाला विवेक भी उनके पास था और इसलिए हम जैसे लोगों के वो मार्ग दर्शक बुज़ुर्ग थे उनके साथ बैठे जितना देर बैठेंगे लगता था और बैठे वो और बोले हम अपने आप अपने में अपने व्यक्तित्वकों समुरुद्ध होता उनके सानीध्य में अनुभव करते थे लंबा राजनीतिक जिवन कुशल राजनीतिक जिवन का बहुत सफल जिवन उनका राः सब प्रकार की चाले भी वो जानते थे परंतु इस राजनीति के उपर उठकर देशहित में सबको अपना मान कर चलने की और राजनीतिक मतभेदों के बावजूद सबको अपना बनाने की उनकी वृत्ती ये सदईवो उनके विवार में हमने देखी है हमने एक विद्वान को खोया है हमारे आपके सामाजिक और व्यक्तिकत विवार में विवेक के मार्ग दर्शन को देने वाले एक सुरुध को खोया है बुजुर्ग को खोया है ये जो हमारी क्षती हुई है वो कभी पूरी नहीं हो सकती मेरे जैसे कई लोगों के जीवन में प्रणोदा बहुत थोड़े समय के लिए आये परन्तु वो सदैवा याद रहेंगे सदैवा लगेगा कि उनका होना हमारे लिए कितना आवश्चक था नियती की इच्छा है उसको हम कुछ कर नहीं सकते उनके परिवार जनों के शोक में हम सक समान समवेदना रखते हुए सहबागी हो रहे है और उनके आत्मा की सद्गती के लिए इश्वर चरण में प्रार्थना कर रहे है